ओके तो आज हमारे haircut में एडवांस लेर haircut का 23 पार्ट वाला हम वीडियो लेकर आए हैं आज का जो मारा पार्ट है वो 23 पार्ट है और 23 वाले पार्ट में मैं आप लोग का अब सबसे फेवरेट butterfly haircut जो की बहुत यदा trend में चल रहा है वो trendy haircut लेकर रहा हूं और हमें sectioning किस तरह से लेना है, gripping किस तरह से होगी, scissor किस तरह से चलाना सारा कुछ आज आपको इस वीडियो में देखने मिलेगा, और हाँ, last में हम आपको ये भी दिखाएंगे कि हमें इसे styling कैसे करना है, कि आपका जो butterfly haircut है, वो बहुत यची तरीके से visible हो, तो पहले हमने horseshoes निकाला है sections, उपर top area में, और side में हमने दो apartment हमने उसे divide कर दिया है, तो चलिए start करते हम, तो सबसे पहले हम हमारा guideline create करेंगे, और यही guideline हमें हमारा पूरा haircut करने में मदद करेगा, तो चलिए हमने हमारा haircut start कर दिया है, सबसे पहले आप लोग को जो ear to ear का section है, यानि की left side का section, या फिर right side का कहीं का भी section लीजिए सबसे पहले, और उसे आप लोग की decide करिए कि आपको कितना length रखना है और कितना cut करना है, then उसके बाद आपको cut कर लेना है, और अब यही guideline हमें हमारा आगे तक work करेगा, तो आप लोग को जो यह haircut करना है, यह face के front में लाकर आपको cut करना है, जिस तरह हम लोग feather cut करते हैं, बट feather cut हम नीचे के तरफ लेते हैं, यानि 45 degree में, बट इसे आप लोग को straight लेना है, आप लोग को एकदम, और vertical section में, यानि की खड़ी line में आप लोग को section लेनी है, और सारा section आप लोग को आगे की तरफ लेते हुए, और cut करना है, तो आप लोग यह चीज़ ध्यान रखी कि, जो भी आप लोग hairs याफी sections लोगे, वो आप लोग को कान के पीछे से लेना है, कान के उपर से आपका sections निया आएगा, कान के पीछे से आप लोग को मतलब की, आप लोग के कान के उपर अगर hairs आएगा, तो hairs जो यह अनिवन हो जाएंगे, तो यह चीज़ ध्यान में रखनी है, और देखिए, step by step हम लोग पतले sections निकालते जा रहे हैं, वर्टिकल section और वर्टिकल section में हम हमारा haircut पूरा complete करते जा रहे हैं, दोस्तों यह haircut बहुत ही ज़ा trend में चल रहा है, और काफी लोगों ने comments भी किया था कि Sir Butterfly haircut का वीडियो बनाईए, तो आप लोग के comments पे मैंने यह वीडियो लेकर आया पूरा detail में, तो दोस्तों आप लोग भी चैनल पर पहली बर विजिट के हो, तो subscribe कर लेना और like और share जरूर करना, तो subscribe आप लोग नहीं करते हो, वीडियो देख लेते हो, बहुत लोग ऐसे हैं, तो दोस्तों प्लीज चैनल को subscribe करिए, ताकि जो भी वीडियो से वह आप लोग को मिलती रहे, और अब देखिए, हमारा ये last section जो हमने निकाला है, अब हमारा जो back side में है, वो last sections लेंगे, और उसे हम cut करेंगे, आग के तरफ लेकर, और एक बात आप लोग को ये हमेशा धान रखना है, कि जो भी section आप ले रहे हो, वो कान के पीछे से आना चाहिए, कान के उपर आपका hairs बिल्कुल नहीं रहना चाहिए, और आप पूरे hairs को हम एक साथ लेंगे, और लेने के बाद में जो भी extra hairs आएंगे, उसे हम लोग करेंगे cut, तो चलिए, इसे cut करने के बाद में, मैं आप लोग को दिखाऊंगा, कि जो हमारा left side का section है, उसे आप लोग को किस तरह से cut करना है, तो ये हमारा right side का जब पूरा hairs कम cut हो जाएगा, तब उसके बाद में हम left side का section लेंगे, तो left side के section के लिए हमें guideline कहां से मिलेगी, हम यहीं से guideline लेंगे, कैसे guideline लेंगे, ये काफी जादा आप लोग को देखने अली बात है, तो बहुत ही important है कि guideline के बिना आपको haircut नहीं करना है, तो guideline कैसे मिलेगी वो आप लोग देखिए, तो चलिए इसे एक से दो बर हम लोग पूरा hairs लेकर check कर ले रहे हैं, कोई extra hairs तो नहीं है, और जब आप लोग पूरा confirm हो जा तो अप उसका cut करके, और अब हम बढ़ते हैं हमारे right hairs की तरफ, तो right वाला section हमने निकाला है वहाँ पर पहुँचते हैं, और वहाँ पर अब हमें चाहिए पहले guideline, तो guideline कहां से लेंगे, जैसे कि मैं आपको बतायाएं कि काफी देखने लिवात है, और काफी important है कि दोनों side का जो हमारा hairs से वो एक से लेवल में होना चाहिए, तो दोनों left और right side का section एक level हो, उसके लिए हम वहाँ से एक hairs लेंगे, और hairs लेने के बाद में यहाँ से भी हम एक पतला से hairs लेंगे, और दोनों को हम लोग merge करके cut करेंगे, जो कि हमारा guideline हमारा create हो जाएगा, जैने कि जिस तरह हमने right side का section cut किया था, उसी तरह हम लोग का same हमारा left side का भी पूरे hairs होने चाहिए, उसके लिए हम लोग पहले guideline लेते हैं, तो guideline देखिए, मैंने create कर लिया, एक पतला से hairs लिया, और मैंने merge किया वहाँ पर, अब हमारा जिस तरह right side का section पूरा एक equal में है, उसी तरह हमारा left side का section है, वो भी same होगा, तो इस तरह आप लोग को लेना है guideline, और अब उसी तरह आप लोग को पतले-पतले vertical sections लेते हुए, और cut करना, यहाँ पर देखिए, आप लोग section देख पार हो, एकदम knit and clean आ रहा है, और जब भी आप लोग haircut करो, मैं आप लोग को हमेशा बोलता हूँ कि अच्छा haircut के लिए, आप लोग की hairs जो है, वो अच्छी तरीके से clean होना चाहिए, तो hair अच्छी तरीके से clean करकने के लिए, आप लोग क्या करेंगे, आप लोग करेंगे shampoo और conditioner, शैंपू conditioner जब अच्छी तरीके से होई होगी, तो आप लोग को जो section है, वो बहुत ही neat and clean निकलेगा, और gripping भी काफी अच्छी finger में set होगी, तो देख रहे हो आप लोग कि किस तरह से मैं पूरे hairs को over direct करते होए, आगे के तरफ ले रहा हूँ, बस एक चीज ध्यान रखना है कि आप लोग का hair से, वो कान के back side से आना चाहिए, कान के ऊपर ना हो, ये चीज आपको ध्यान में रखना है, कान के back side से आप लोग को बहुत ही proper तरीके से लेना है, आगे की तरफ finger के gripping बनाते हुए, और जो भी extra hairs दिखे, आप लोग को उसे कर देना है cut, अब scissor देख रहे हो, यहाँ पर मैं नीचे से उपर की तरफ चला रहा हूँ, आप लोग को जिस तरह भी बनें, अब मैं वीडियो बनाने के लिए आप लोग को पूरा clear दिखे, इसलिए मैं इस तरह से आगे की तरफ खड़े होके cut कर रहा हूँ, आप चाहो तो आगे की तरफ खड़े होके cut कर सकते हो, या फिर आप लोग इस तरह से back side में भी खड़े होके cut कर सकते हो, देखिए मैंने दोनों types का आपको दिखा दिया हूँ, कि आप लोग को किस तरह से cut करना है, अभी हमारा जो उपर का section है, जो होर्सू section लिए है, अभी वो cut करना बाकी है, वो किस तरह से cut होगा, वो सारा कुछ आप लोग video पर बने रही है, तभी आप लोग को पुरा detail में समझ में आएगा, और इसे आप 2-3 बार video देखिए, क्योंकि कुछी नया trend वाला haircut है, तो आप लोग को इतना जल्दी समझ में नहीं आएगा, जब तक कि आप लोग 2-3 बार देखेंगे नहीं और practice करेंगे नहीं, जब आप लोग अच्छी तरह से practice करोगे, देखोगे कि मैं किस तरह से section ले रहा हूँ, guideline कहां से ले रहा हूँ, तभी आप लोग को बहुत ही अच्छी तरह से समझ में आएगा, तो देखिए, हमारा जो अभी last section बचा हुआ है, उसे cut करने के बाद में, फिर हम आगे बढ़ेंगे, जो कि हमारा horseshoes section ने उपर की दरब, जिसे हम लोग full moon भी बोल सकते हैं, full moon sections भी बोल सकते हो, तो इसमें आप लोग को सबसे advantage यह है, कि अगर किसी को बहुती ज़ादा unlimited layers चाहिए, तो इसमें काफी ज़ादा unlimited layers मिलता है, और यह haircut इतना समझ लीजी कि अगर आप लोग ने 2-3 बार practice कर लिया, तो बहुती easy तरीका हो जाता है इसे haircut करने का, और मैंने काफी ज़ादा कोशिश किया, कि आप लोग को बहुती आसान तरीके से समझे, दोस्तो यहाँ तक आचुके और वीडियो को लाइक नहीं कियो, पर आप लोग आ सकते हो, अगर आप लोग आ सकते हो, तो अगर बहुत दूर के हो, तो आप लोग तो नहीं आ सकते, बट जिन लोगों को पता है कल्यान का है, तो आप लोग मुझे Instagram पर message करके appointment ले सकते हो, और मेरे salon में आ सकते हो, कोई भी hair से related service के लिए, और Instagram आइडी मेरा hair stylist रोहीते, link आप लोग को description में मिल जाएगा, या फिर screen पर जो भी आप लोग देख रहे हो, वहाँ पर जाके follow कर सकते हो, तो देखिए, layers हमारा unlimited बहुती अच्छी तरीके से आ चुका है, अभी हमारा उपर का जो hair से, जिसे हमने होर्शू section किया, उसे cut करना बागी है, लेकिन उसके पहले, आप लोग इसे देंगे one length, तो one length, जैसे कि मैं आप लोग को हमेशा बताता हूँ, कि one length हमारे haircut का base होता है, तो one length cut होना बहुती ज़्यादा ज़रूरी है, तो चलिए, इसे अच्छी तरीके से हम one length कर लेते हैं, आप लोग देखोगे कि इनका जो hair है, वो काफी thin और पतले, जिसके वज़े से इनका जो नीचे का हिस्सा है, hairs का वो बहुती थीन है, तो उसे हम cut करके निकाल देंगे, जितना हो से कि उतना अच्छी तरीके से आप लोग पहले client को भी पूछ लीजिए, कि उन्हें length कितना short चाहिए, और फिर उसी के according आपको इसे one length करना है, इसमें hairs में layer बहुती unlimited आता है, बहुती ज़ादा अच्छा, मैं आप लोग को इसे styling करके, जिब blow dry करके दिखाऊंगा, तब आप लोग देखना इसका final result कितना amazing दिखता है, तो देखिए step by step हमने पहले one length के लिए guideline ली और फिर उसके बाद में हम लोग one length को उसी तरह follow करते हुए, जिस तरह हम लोग one length करते हैं, हमने cut कर लिया, जब हमारा one length complete हो जाए, तब हमें जो हमारा उपर का top का area है, यानि कि horseshoe section है, उस तरह बढ़ेंगे और उसे हमें करना है cut, तो उसे किस तरह से cut करना है, क्योंकि सबसे ज़्यादा top का area हमें हमारे front hair को, हमारे front look को present करेगा, त तो पूरा आची तरीके से ध्यान लगा कर देखिए, कि अब हमें यह जो उपर का top का area है, horseshoe section इसे किस तरह से cut करना है, तो इसमें दिक्कत बहुत ज़्यादा यह होती है, कि जो side के hair है वो इसमें merge हो जाते है, तो side के hair जो हमने cut कर लिया है, वो इसमें mix ना हो, हमें cut करने में दिक्कत ना हो, इसके लिए आप लोग क्या करोगे देखिए, आप लोग सबसे पहले इसे partition निकालोगे, उपर का जो हमें इसे दो पार्ट में divide करेंगे, और half profile section निकालेंगे, यानि कि crown तक हमें इसे profile section में निकालना है, middle partition, और उसके बाद में बाकी के hairs को हमें कर देन sectioning और जो हमारा front का hair है, यानि कि इसे हम money piece section भी बोल सकते हैं, ये money piece section आप लोग को highlights hair color करने के लिए बहुती ज़्यदा हमें use होता है, तो सबसे पहले आप लोग client को पूछ लेगो कि कितना short चाहिए, तो इने chin level तक short चाहिए, तो इसे directly आप लोग chin level पर लाकर और इसे cut कर कर सकते हैं, या फिर आप लोग इसे fold करके अच्छे तरीके से छोड़ सकते हो, और आप लोग को ये चीज़ ध्यान में रखने वाली बात ये है, कि आप लोग का जो hair से वो बाकी के hair में merge ना हो, कट करते समय, क्योंकि हमें सिब horse shoe section कट करना है, तो ये देखी हमें हमारा guideline म और आप लोग को head को इदम straight रखना है, और straight रखते हुए आप लोग को थोड़ा सा finger को cross में लेते हुए, यानि कि अगर आप लोग left side का cut कर रहे हो, तो थोड़ा सा right की तरफ आप लोग इसे tilt करिए, या फिर अगर right side का cut कर रहे हो, तो उसे आप लोग को left side में थोड़ा सा टिल्ट करके और कट करना है और sectioning आप लोग को diagonal section ही निकालना है और diagonal section निकालते हो आप लोग उसे cut करें देखिए मैं थोड़ा सा उसे जैसे कि मैं अभी cut कर रहा हूँ right side का तो मैं थोड़ा सा left side में हलका सा tilt हो रहा हूँ और देन उसके बाद में उसे हम कर रहे हैं cut और लिया है हमें उसे ही स्रिप cut करना है क्योंकि बाकी की जो hair से उसे हमने cut कर लिया है तो यह चीज भ्यान देना है कि हमारे बाकी के hairs उसमें mix ना हो ताकि वो भी hair ना cut जाए तो देखिए मैं बहुत ही अच्छी तरीके से बाकी के hairs देखिए हमारे बराबर lining में हैं और हम उस hairs को बिल्कुल भी touch नहीं कर रहे हैं और बाकी के सारे hairs को हम लोग tilt कर रहे हैं थोड़ा सा opposite side में और देन उसे हम लोग cut कर रहे हैं तो यह हमारे guideline दिखी और हमने किया इसे cut तो अब हमारा haircut हमारा one side का complete हो चुका है जो हमने दो part में divide किया था और अब second part लेंगे और उसे हम हम लोग cut करेंगा अब second part है उसे भी हमें किस तरह से tilt करना है यह भी आप लोग को देखने लिबात है और आप लोग देखेंगे कि यह haircut मुझे लगता है जहां तक कि आप लोग ने अभी तक नहीं देखा होगा कहीं और आप लोग के लिए काफी नया यह haircut है तो इसमें हमारा अभी देखिए जो हमारा जो second वाला जो हमने पार्ट टिवाइड किया था उसमें देखिए guideline देखिए हमारी guideline और इसी guideline में हम इस जो हमारा side वाला left side का section है उसे भी cut करेंगे और यहां पर भी हम लोग देखिए कि हम जो section ले रहे हो diagonal section और बाकी के hairs को आप लोग चाह hair से उसे cut कर रहे हैं आप लोग को काफी अच्छी तरीके से और बहुती ज़्यदा detail में I hope कि आप लोग को समझ में आ रहा होगा कि किस तरह से हमें यह haircut करना है अभी तक हमने advance और basic मिला कर काफी haircut मैंने आप लोग के लिए लाया है और काफी कुछ आप लोग को समझ में आय जैसे कि natural graduation हो गया reverse graduation हो गया feather forward graduation हो गया यानि कि one length और V shape U shape यह सारे basic से लेकर हमने advance में long layer haircut step with layer haircut face framing और देन उसके बाद में हमने square layer haircut और बहुत सारे haircut हमने complete कर लिये हैं और आज हमारा यह हो गया butterfly haircut shortcut में हमने लिया था हमारा bob cut और बहुत ही अच्छी तरीके से आप लोग ने उस पर प्यार दिखाया और सारा वीडियो हमारा हो सकता है कि complete हो चुका है haircut का और अब हम हमारा haircut complete होने के बाद में blood dry के भी मैंने outcals के वीडियो आप लोग के लिए डाल दिये हैं आपने blood dry के outcals के वीडियो नहीं देखियोंगे तो चाहिए हमारा outcals का भी वीडियो आ चुका है और इसके बाद हमारा बहुत ही जल्दी blood dry का दूसरा और तीसरा जितना भी हो सके मैं आप लोग ब्लोड के लिए वीडियोज लेकर आते रहूंगा और हम बहुत जल्द अब कलर की उपर पहुचने वाले हैं और कलर में भी हम इसी तरह बेसिक तू एडवांस हैरकट पूरा कंप्लीट करेंगे तो चलिए फाइनली हमारा पूरा हैरकट कंप्लीट हो चुका है अब आप लोग को फा कर सकते हो कि एकदम हमारा जो लेघ्र है पूरा टॉप टू बॉटम तक बहुती ज्यादा अनिमिटेड लेर्स मिल चुका है तो चलिए अब हम चलते हैं इसे ब्लोड राइ और ब्लोड राइ के लिए आप लोग इसे आउट कल्स ब्लोड राइ कर सकते हो और इसे आप ब्रशेश है वो ब्रशेश भी हमारा आइकोनिक काई है जितना अच्छी तरीकी से ब्रेंडेट आप लोग प्रोडक्त या फिर टूल्स यूज़ करोगे उतना ही अच्छा आप लोग को रिजल्ट आएगा तो हमारा ब्लोटराय कंपलीट हो चुका है और अब आप लोग को ह इतना बहतरीन सरीके से फ्रेमिंग कर रहा है इनके हैर काफी पतले थे बट हमारा जो लेयर है काफी अल्लिमिटड और अच्छा सा आया है और फेज को बैक साइड से देख सकते हो और फ्रंट का भी लुक देख सकते हो काफी अच्छा रिजल्ट आया है तो दोस्तों आप भी ये ट्राइ करिए किसी भी टाइप्स का हैरो आप लोग चाहो तो इसे मीडियम लेंथ या फिर शॉर्ट हैर्स में भी आप लोग इसे कट कर सकते हो जिसे भी जादा अनिमिटेड लेर्स चाहिए उसे आप लोग ये हैर कट दीजिए और जिसे भी अगर फेस फ्रेमिंग किसी का फेस हमारा ज़्या बड़ा बीग या फिर डायमेंड फेस हे तो उस पे आप लोग ये हैर कट करिए बहुत ही अमेजिंग सा हैर कट आता है और अभी तो ये फिलाल ट्रेंड चल रहा हमारा मीडल पार्टिशन का तो चलिए आप लोग को ये हैर कट कैसा लगा आना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए बाई बाई टेक लिए